हेलो स्टूडेंट्स तो हम पाठ सवाल का जवाब कर रहे थे, जिसमें से हमने पिछले वीडियो में पाठ में से जो प्रश्न उत्तर थे, वो हमने किए। चलिए आज पांचवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो पांचवा प्रश्न है पांचवा प्रश्न है, नीचे दिए गए कथन किसने कहे, किससे कहे, लिखिए। तो मैंने कहा भी था कि आप भी सोच विचार करके रखेंगे। तो आइए उत्तर देखें। ले जाइए और जो कहे वह खरीद दीजिए। किसने कहा था? किससे कहा था? ले जाइए और जो कहे वह खरीद दीजिए। दादी जी ने दादाजी से, है ना? तन्मय, तुम यह सवाल मुझसे पूछ रहे हो? ये किसने कहा था? किससे कहा? तन्मय, तुम यह सवाल मुझसे पूछ रहे हो? ये कहा था दादाजी ने तन्मय से। ठीक है? अच्छा भाई, मुझसे भूल हुई। ये किसने कहा था? और किससे कहा था? ये दुकानदार ने तन्मय से। ठीक है? आइए प्रश्न छः देखें। उचित शब्दों द्वारा रिक्त स्थान भरिए। तो यहाँ पर आपको पहले ही कोष्टक में दिए गए हैं, दो दो शब्द दिए गए हैं। आपने सही शब्दों का चयन करना है। पहला देखिए, मैंने दुकानदार से अपना डैश रखवाया। अब सामान रखवाया या सामान रखवाया? मैंने दुकानदार से अपना सामान रखवाया, ठीक है? सामान क्या होता है? सामान तो होता है एक जैसा, ठीक है ना? सामान जो आप वस्तुएँ खरीदते हैं वो। दादाजी, इस समय कोई डैश नहीं तो यहाँ रिक्त स्थान में क्या आएगा? कोई उत्तर या सवाल? दादाजी, इस समय कोई सवाल नहीं, ठीक है? उत्सुकतावश मैं भी दबे पाँव, उत्सुकतावश मैं भी दबे पाँव डैश गया। पीछे पीछे कि आगे आगे?
उत्सुकतावश मैं भी दबे पाँव पीछे पीछे गया। अरे तन्नी भैया, अरे तन्नी भैया, पचास रुपए में तो ढेर सारे डैश आएँगे, खिलौने या पटाखे? यहाँ आएगा पटाखे। तभी मैंने देखा कि एक कोने में तन्मय का डैश का गुल्लक टूटा पड़ा है। ठीक है, तो यहाँ पर कोष्टक में दिए गए हैं दो शब्द, मिट्टी, प्लास्टिक। तो सही उत्तर क्या आएगा? तभी मैंने देखा कि एक कोने में तन्मय का मिट्टी का गुल्लक टूटा पड़ा है। ठीक है, तो ये तो हो गए हमारे सही उत्तर जो हमने ज्ञान सागर में ही ये पांचवा और छठा प्रश्न यहीं पर आपने करना है। ठीक है, तो अगला प्रश्न है हमारा बातचीत के लिए। तो बातचीत के लिए में पहला प्रश्न, दुकानदार ने अपनी खींच किन पर निकाली और क्यों? तो देखिए किस पर निकाली थी उन्होंने? गरीब बच्चों पर निकाली थी अपनी खींच दुकानदार ने। पहले ये आप पांचवा और छठे का उत्तर यहाँ देख लीजिए, गलत नहीं लिखेंगे। ठीक है, पांचवा और छठा स्क्रीन रोक कर आप ध्यान से इसको कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। बातचीत के लिए मैं पहला प्रश्न पूछा था, दुकानदार ने अपनी खींच किन पर निकाली और क्यों? तो देखिए, दुकानदार ने अपनी खींच उन बच्चों पर निकाली जिनके पास कम पैसे थे। कम पैसों की वजह से वे यह निर्णय नहीं कर पा रहे थे, जो बच्चे थे ना वो निर्णय नहीं कर पा रहे थे कि कौन सा पटाखा खरीदे, खरीदा जाए। अब दुकानदार ने पठ पटलहों के दाम, यानी पटलहों नहीं आएगा यहाँ, पटाखों के दाम, ठीक है, दुकानदार ने पटाखों के दाम उन्हें अधिक बता दिए क्योंकि वे बच्चे खरीद तो कुछ नहीं रहे थे, पर दुकानदार से पटाखों के दाम पूछ रहे थे, जिसे दुकानदार ने समय की बर्बादी समझा। इसलिए दुकानदार को गुस्सा आया ना, क्योंकि बार बार वो तो इसलिए पूछ रहे थे क्योंकि उनकी मुट्ठी में जितने पैसे थे अब उतने में ही तो पटाखे खरीदेंगे। दस रुपये होंगे तो दस रुपये के अंदर जो पटाखे आएँगे वो खरीदेंगे, पाँच रुपये होंगे तो पाँच रुपये के जो पटाखे आएँगे वो खरीदेंगे। अब पटाखों के दाम ज़्यादा थे तो वो कौन सा लें कौन सा नहीं लें ये निर्णय नहीं कर पा रहे थे वो, है ना।
तो उन दुकानदार ने अपनी खींच ऐसे बच्चों पर निकाल दी। अच्छा दूसरा प्रश्न था, तन्मय ने गरीब बच्चों का पक्ष क्यों लिया होगा? इससे उसके चरित्र की किस विशेषता का पता चलता है? तो देखो, वो तो हम पाठ पढ़ते पढ़ते मैंने अंत में बताया था। देखो, तन्मय ने गरीब बच्चों का पक्ष लिया क्योंकि गरीब बच्चों की कोई भी गलती नहीं थी। फिर भी दुकानदार ने उन्हें चोर कहकर थप्पड़ मारा था। इससे तन्मय की नेतृत्व शक्ति का बोध होता है। एक तो उसकी लीडरशिप क्वालिटी कि उसने देखा, है ना, और सही किया उसने जो किया, उसने गलत होते हुए नहीं देखा, है ना, और नेतृत्व की शक्ति वो जाके सामने जाकर उसका सामना किया और सत्य कहा वहाँ जाकर, ठीक है। अच्छा तीसरा प्रश्न है, दिवाली दिवाली के त्यौहार पर बाज़ार का दृश्य कैसा होता है? तो देखिए कैसा होता है वो तो आप भी सोच सकते हैं ना कैसा होता है। दिवाली के त्यौहार पर बाज़ार में बहुत ही गहमा गहमी रहती है, गहमा गहमी भीड़ भाड़ रहती है, सारा बाज़ार रंग बिरंगे दुकानों से सजा रहता है। रंग बिरंगी दुकानें तो होती है, रंग बिरंगे और भी सामान जो हैं, कोई तोहफे, है ना, क्योंकि दिवाली पे तोहफे बहुत देते हैं, मिठाइयों की दुकानें सजी होती हैं और बहुत सारी जो लाइट्स होती हैं उनकी दुकानें होती हैं, है ना, और घर के सजावट के सामान जो बहुत सारा होता है वो होता है, दिए, है ना, कहीं कैंडल, दिए, मोमबत्तियाँ, ये सब वहाँ पर इनकी दुकानें सजी होती हैं और खूबसूरत बाज़ार लगता है। रंग बिरंगी चीज़ें, रंग बिरंगे सामान देखकर मन आकर्षित हो जाता है कि ये भी खरीद लें, वो भी खरीद लें, है ना, क्या क्या ना खरीद लें। कोई लक्ष्मी जी की मूर्ति, कोई गणेश जी की मूर्ति, है ना, तो कोई उन मूर्तियों को या फ़ोटो खरीदता है, है ना। तो दिवाली पर इस तरह से बाज़ार सजा होता है, है ना, आनंद भी आता है देखकर, है ना, चहल पहल होती है, खूब सारी मिठाइयाँ होती हैं कई तरह की। अच्छा, चौथा प्रश्न, हमें दिवाली का त्यौहार कैसे मनाना चाहिए? क्या खूब सारे बम पटाखे फोड़कर ही मनाना चाहिए या प्रदूषण करके मनाना चाहिए? हमें दिवाली का त्यौहार दिए जलाकर, भगवान की पूजा करके, अच्छे अच्छे पकवान खा खाकर एवं खिलाकर तथा पटाखे न जलाकर मनाना चाहिए। वैसे जो दिवाली जो मनाई गई थी, जब दिवाली क्यों मनाई गई थी, दिवाली मना मनाने की परंपरा कैसे शुरू हुई थी? जब राम, जब राम, सीता, लक्ष्मण ये सारे जो कहाँ से वनवास काट कर चौदह साल का अयोध्या वापस आए थे तो उन दिनों थोड़े ना बम पटाखे फोड़े जाते थे, है ना? तो गाना बजाना होता था मिठाइयाँ बांटी जाती थी, पकवान बनते, बनाए गए उनकी खुशी में और दिए जलाए गए थे पूरे अयोध्या को उन्होंने दिए से जगमगा दिया था। अब वो परंपरा हम भूल गए, है ना? हम दिए जलाते हैं, लेकिन हम बम पटाखे फोड़ने में ज़्यादा उत्साहित होते हैं और उसके कारण प्रदूषण फैलाते हैं। आप देखते हैं बड़े बड़े शहरों में दिल्ली, मुंबई जैसे, है ना? तो वहाँ पर भी मतलब रोक लगानी पड़ी कि कोई नहीं फोड़ेगा, किस लिए? दिवाली के दिन आप देखिए इतना प्रदूषण हो जाता है, दूसरे दिन तो आसमान भी ध्यान से दिखाई नहीं देता। तो हमें प्रदूषण नहीं फैलाना चाहिए, है ना? तो हमें दिए जलाकर, पकवान बनाकर खिलाओ सबको, खुद भी खाओ, है ना? और घर को सजाओ, साफ़ सफाई करो, भगवान की पूजा करो, कितना सारा काम होता है है ना? तो कम जलाएं पटाखे, रंगोली बनाइए। तो इस तरह से हम दिवाली का त्यौहार मना सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में अगले प्रश्न उत्तर के साथ प्रस्तुत होंगे। Children bye and thank you.